राधे राधे दोस्तों, भक्ति सागर चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम श्रीमद्भगवद्गीता का चौथा अध्याय का कथा करेंगे। चौथा अध्याय ज्ञान योग। पिछली बार हमने तीसरा अध्याय कर्म योग सुना था, तो आइए चौथे अध्याय की कथा सुनते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। बोल श्री भगवान कृष्ण भगवान की जय। चौथा अध्याय ज्ञान योग। श्री कृष्ण भगवान बोले, इस अविनाश कर्म योग को मैंने सूर्य से कहा, सूर्य ने मनु से कहा और मनु ने राजा इक्ष्वाकु से कहा। इस तरह परंपरा से प्राप्त यह योग सब ऋषियों ने जाना, परंतु अधिक समय व्यतीत होने के कारण यह लुप्त हो गया। वहीं प्राचीन योग से आज मैं तुमको बताना चाहता हूँ, क्योंकि तुम मेरे भक्त हो, तुम मेरे परम मित्र हो। यह रहस्य अति उत्तम है। अर्जुन बोला, आपका जन्म तो अभी हुआ है और सूर्य का जन्म बहुत दिन पहले हुआ था। मैं किस प्रकार मानूं कि सूर्य को यह योग आपने बताया? श्री कृष्ण बोले, मेरे व तुम्हारे अनेक जन्म हो चुके हैं, मुझे वह याद है, किंतु तुम भूल चुके हो। मैं अजन्मा, मैं अविनाशी, संपूर्ण प्राणियों का स्वामी और अपनी प्रकृति से स्थिर हूँ। अपनी माया से जन्मता हूँ और अपनी माया में ही लुप्त हो जाता हूँ। इसीलिए हे भारत, जब जब धर्म की हानि होती है और अधर्म का प्रबल्य होता है, तब तब मैं जन्म लेता हूँ। साधुओं की रक्षा के लिए, पापियों के नाश के लिए, धर्म की स्थापना करने के लिए प्रत्येक युग में जन्म लेता हूँ। जो मेरे इस लौकिक जन्म और कर्मों का तत्व जानता है, वह मृत्यु होने पर फिर जन्म नहीं लेता और मुझ में लीन हो जाता है। इस तरह मोह, भय और क्रोध का त्याग कर मुझमें भक्ति कर्म से पवित्र होकर मुझमें मिल गए हैं। जो जिस भाव से मेरा पूजन करता है, उसके मैं उसी प्रकार फल देता हूँ। मैंने चारों वर्णों का वर्णों की सृष्टि मैंने चारों वर्णों की सृष्टि से अपने अपने गुणों और कर्मों से की है। सृष्टि के कर्ता मैं ही हूँ, यद्यपि मुझे कर्ता विनाशी जान। कर्म मुझको वृद्ध नहीं कर सकते तथा कर्म फल में मेरी कामना नहीं करते। कर्मों के बंधन में नहीं पड़ता। इसी प्रकार समझकर प्राचीन मुमुक्षुओं ने भी कर्म किए हैं, अतः पूर्व पुरुषों के पहले ही किए कर्मों को तू भी कर। हे अर्जुन, कर्म क्या है और कैसे किया जाता है, इसके विचार में विद्वानों की बुद्धि भी चकरा जाती है। उस कर्म का वर्णन मैं तुमसे करूंगा, सो हे अर्जुन ध्यान से सुन, जिसके जानने से संसार के बंधन से छूटकर मोक्ष को भागी होगे। कर्म, विकर्म, कर्म तीनों का जानना आवश्यक है, क्योंकि कर्म की गति अति गंभीर है। जो कर्म में कर्म देखता है वही पुरुष विद्वान है, वही योगी समस्त कार्य को करने वाला है। हे अर्जुन, जो कर्म करने में कोई कामना नहीं रखता और जिसके समस्त कर्म ज्ञान रूपी अग्नि से भस्म है, उनको ही पंडित कहते हैं। जो फल की आशा छोड़कर कर्म करता है और उनसे आसक्त भी नहीं रखता है तथा निराश्रय ही सदा संतुष्ट रहता है, ऐसा मनुष्य कर्मों में घिरा रहना पर भी मानो कुछ नहीं करता। सब कामनाओं को त्याग कर मन और आत्मा को वश में कर संसारी प्रपंचों से छूटकर केवल शरीर से काम करते हैं, वे कर्म बंधनों से संतान पत्ति नहीं होती। दैव योग से जो कुछ मिल जाए उसी में जो संतुष्ट रहता है वही प्राणी हर्ष शोक आदि द्वंद्वों से मुक्त होकर तथा किसी से ईर्ष्या द्वेष नहीं करता, कर्म की सिद्धि या असिद्धि में भी भेद नहीं समझता है। वह कर्म करता हुआ भी उससे नहीं बंधता, जो फल की इच्छा नहीं रखता, वह वासना से दूर हो गया है। ज्ञान में जिसका मन अचल हो, जो यज्ञ कर्म करता है, वह सब कर्म लुप्त हो जाते हैं। हवन कराने के पदार्थ भी ब्रह्मा है, आहुति देने वाला भी ब्रह्मा है। इस प्रकार जिसकी बुद्धि जिसकी वृद्धि में सब कर्म ज्ञान में है, उसी को ब्रह्म प्राप्त है। कोई कोई कर्मयोगी देवताओं की पूजा करते हैं, कोई कोई ज्ञानी योग ब्रह्म रूप अग्नि में यज्ञ रूप से हवन कर परमात्मा का भजन करते हैं। कोई ऐसा है, कोई ऐसे हैं जो कि अपनी इंद्रियों को तथा सब कर्मों को संयम रूपी अग्नि में होम देते हैं और कोई कोई इंद्रियों रूपी अग्नियों में इंद्रियों के रूप शब्दादि विषयों को होम देते हैं। कितने ही लोग इंद्रियों के सब कर्मों को और प्राणों के कर्मों को आत्मा ज्ञान से प्रज्वलित आत्मा का संयम रूपी अग्नि में होम देते हैं। कोई तो द्रव्य यज्ञ करते हैं, कोई तप यज्ञ करते हैं, कोई स्वाध्याय और कोई ज्ञान रूपी यज्ञ करते हैं। प्राणा में तत्पर रहने वाले योगी प्राणवायु और अपान वायु का लय करते हैं। कोई आहार को निरंतर कम करते जाते हैं, प्राणों को होमते हैं, वह यज्ञवेत्ता है और यज्ञ से ही उनके सब पाप नष्ट हो जाते हैं। जो यज्ञ में बचे हुए अमृत रूप को अन्न को खाते हैं, वे सनातन ब्रह्मा को प्राप्त होते हैं। हे अर्जुन, जो यज्ञ नहीं करते उनको लोक परलोक दोनों ही नहीं प्राप्त होते। हे पार्थ, फल सहित सब कर्म ज्ञान में ही समाप्त हो जाता है। उसी यज्ञ उसी ज्ञान यज्ञ तत्व और ज्ञानी लोग तुमको उपदेश करेंगे, इसलिए तुम उनकी सेवा करना और विनयपूर्वक प्रश्न करके ज्ञान यज्ञ जानना। इस ज्ञान का लाभ प्राप्त करके तुमको ऐसा मोह फिर नहीं होगा। इसी ज्ञान से समस्त प्राणियों को तुम अपनी ओर मैं मुझमें भी देखोगे। यदि सब प्राणियों से भी अधिक पाप करने वाले हो तो भी ज्ञान रूपी नौका से ही सब पाप रूपी समुद्र को पार कर पाओगे। हे अर्जुन, जिस प्रकार प्रज्वलित अग्नि लकड़ी को जलाकर भस्म कर देती है, वैसे ही ज्ञान रूपी अग्नि सब कर्मों को भस्म कर डालती है। इस लोकों में ज्ञान के समान पवित्र और कुछ भी नहीं है। वह ब्रह्मभूत काल प्रयत्न कर्म योग से सिद्ध हुए मनुष्य को स्वयं ही प्राप्त होता है। जो मनुष्य श्रद्धावान मनुष्य इंद्रियों को जीतकर ब्रह्म ज्ञान में लगा रहता है, वह ज्ञान को पाकर अल्प समय में शांति को पा जाता है। अज्ञानी श्रद्धा रहित और जिनमें मन में संदेह हो, ऐसे जो पुरुष हैं वह नरक को जाते हैं। जिनके मन में सदा संदेह रहता है, जिनको यह लोक परलोक और सुख कुछ भी प्राप्त नहीं होता। निष्काम कर्म योग के आश्रय से कर्म बंधन त्याग दिए हैं और ज्ञान से जिसके सब संदेश दूर हो गए हैं। हे अर्जुन, वो समात्म ज्ञानी पुरुष को कर्म नहीं। अतः हे अर्जुन, अज्ञान से उत्पन्न हुए चित्त के इस संशय को ज्ञान रूप तलवार से काटकर तू मेरे बताए हुए कर्म योग को करने के लिए प्रस्तुत हो जाओ। बोल श्री कृष्ण भगवान की जय। चौथा अध्याय समाप्तम। जय श्री कृष्ण।